नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर एस.के.सचदेवा, आपके मुंह का फिजिशियन। आज हम बात करेंगे ओरल सबम्यूकस फाइब्रोसिस OSMF या मुंह के फाइब्रोसिस के स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट के बारे में। वैसे तो काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है, बट हम बात करेंगे ओरल फिजिशियन के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि ये जो है स्पेशलाइजेशन जो है वो इसी के लिए ही है। तो जो सबसे पहले है वो है कोई भी इस प्रकार की जो कंडीशंस होती हैं उसमें हमें हैबिट के ऊपर काम करना चाहिए, मतलब हैबिट सेसेशन, जिसको हम टोबैको सेसेशन काउंसलिंग के द्वारा, थेरेपी के द्वारा या काउंसलिंग से छुटकारा पा सकते हैं। तो सबसे पहले है जो है, जो भी आपकी हैबिट है तंबाकू गुटखा की या इस प्रकार की चैनी खैनी की, वो हमें क्विट करनी चाहिए और एकदम से नहीं, इसको धीरे धीरे क्विट करना चाहिए विद द हेल्प ऑफ जो भी मतलब इसके स्पेशलिस्ट हैं या टोबैको सेसेशन काउंसलर हैं या ओरल फिजिशियन से। सबसे इम्पोर्टेंट है। दूसरा जो स्टेप है इसके अंदर हम कुछ दवाइयों से, कुछ हल्दी की या कुछ मेडिसिन से या एंटीऑक्सीडेंट से इसके अंदर जो चमड़ी की फ्लेक्सिबिलिटी है वो बढ़ा सकते हैं, चमड़ी के अंदर जो जलन है वो कम हो जाती है। और जो थर्ड है इसके अंदर वो है एक्सरसाइज, मुंह खोलने की एक्सरसाइज से जो है हम इसके मुंह की जो फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ा सकते हैं, लचीलापन जो है बढ़ा सकते हैं। इसके आगे आता है कि इसके अंदर जो अगर मुंह खोलना किसी का थोड़ा कम इम्प्रूवमेंट हुआ है दवाइयों से, तो उसके अंदर इंट्रल इंजेक्शंस लगते हैं, जो डिफरेंट डिफरेंट थेरेपीज़ हैं उसके प्रोटोकॉल्स बने हुए हैं स्टैंडर्ड, तो वो वर्ल्ड वाइड जो भी प्रोटोकॉल्स हैं वो हम इसको यूज़ करके इसके अंदर मुंह की जो ओपनिंग है वो बढ़ा सकते हैं। तो इसके बाद अगर मुंह आपका जो है बहुत ही कम खुलता है, एक उंगली से भी कम खुलता है, तो उसमें हमारे पास जो ऑप्शन रहेंगे सर्जिकली मुंह खोला जाता है, लेकिन सर्जिकली जो है रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे नहीं है क्योंकि रेकरेंस हो जाती है, इसके बाद वापस फिर से फिजियोथेरेपी करनी पड़ती है। तो आप देखिए कि जो कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट है, हैबिट को छोड़ना, माउथ एक्सरसाइजेज या इंटरनल इंजेक्शन या मेडिसिन, वो सबसे सेफ और इफ़ेक्टिव जो मेथड है बेसिकली वही रहता है। आजकल कुछ और भी लेज़र थेरेपी वगैरह भी आ चुकी है, वो भी आप करवा सकते हैं। लेकिन मैं एक बात बिल्कुल ही अंडरलाइन कर देना चाहता हूँ कि जो भी ये ट्रीटमेंट से स्टार्ट, स्टार्ट करने से पहले आप हमेशा अपने मुंह की एक ओरल कैंसर स्क्रीनिंग करवाइए। अगर उसमें कोई पहले ही छाला बन चुका है जो कि सीरियस है तो पहले उसका इलाज होना चाहिए, बाकी सब ट्रीटमेंट सेकेंडरी हो जाते हैं। तो इसलिए चाहे आप क्लिनिकली ओरल एग्जामिनेशन से या अपना सेल्फ एग्जामिनेशन से या डाई टेस्ट से, जैसे हमने पहले भी बात की, आप इसका प्रॉपर जो है ओरल कैंसर, क्योंकि एक अपने आप में एक प्री कैंसर कंडीशन है, तो ये कब इसमें कैंसर में कन्वर्ट हो जाती है कोई भी इस पर कमेंट नहीं कर सकता। तो अगर ये क-, इसमें अगर इसमें नेगेटिव आता है रिपोर्ट में तो आप ट्रीटमेंट करवाइए और इसमें ट्रीटमेंट में बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं। तो बने रहिए हमारे साथ, हम आगे भी इसके बारे में बात करते रहेंगे। Thank you.